पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर पार्वतीश आधे नमितो पार्वतीश आधे नमितो विघन बर्ग नग भग नक राया विघन बर्ग नग भग नक राया विघनिश्वर गणपतिमक तो पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर कालिदास कालिदास कविराज रचित हे गानी शाकूं तल रचित हे गानी शाकूं तल रचितो गानी शाकूं तल रचितो जानुनियाम अवसाननसोनी महत कृत्य भर शिरिखेतो महत कृत्य भर शिरिखेतो पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर पंच तुन्ड नर रुन्ड माल धर इशवराचा लेश मिले जरी मूढ यतन शेवटी जातो इशवराचा लेश मिले जरी इशवराचा लेश मिले जरी इशवराचा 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 लेश मिले जरी इशवराचा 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 लेश मिले जरी मूढ यतन शेवटी जातो इशवराचा लेश मिले जरी इशवराचा लेश मिले जरी नररुंड माल धर पंच तुन्ड नररुंड माल धर पार्वतीश आधी नमिदो विघन पर्गन अग हगन कराया विघनिशवर गणपती मगतो विघनिशवर गणपती मगतो विघनिशवर गणपती मगतो पंच तुन्ड नररुंड माल धर पंच तुन्ड नररुंड माल धर पंच तुन्ड आव पंच तुन्ड आव पंच तुन्ड नररुंड माल धर पंच तुन्ड नाट्यक्षेत्र को संपूर्ण जीवन अर्पित किया है ऐसा यह गुरुकुल है ऐसा यह आश्रम है इस आश्रम का दर्शन चार बार हुआ है पाच साल पहले मैं यहां आया था एक कीरितन परफॉर्म करने के लिए महराष्टर में कोई संत ने कोई कविता लिखी हो तो उसका गायन को कीरितन नहीं कहते गायन तो होना ही चाहिए लेकिन उसके साथ उसका निरूपन भी होना चाहिए प्लस प्रवच्चन इसको महराष्टर में कीरितन बोलते है प्लस स्टोरीज आफ गाड़्स तो इसके परफॉर्मंस के लिए मैं पहली बार आया था बाद में तीन संगितनातक तीन साल अलग-अलग संगितनातक का या परफॉर्मंस किया और ऐसे चार बार यहां आने के बाद श्रीमान अक्षराजी ने कहा आप साल में एक दिन आते हो और हमें कुतुहल जनम लेते हुए चले जाते हो तो इन सब हमारे स्टूड़न को भी थोड़ा उसका ज्यादा परिचे होने के लिए आप तोड़ी चार परफ दिन यहां आई है तो यहां ठहरने का सवभग्य मिला मैं इसके लिए सब निनासम परिवार का अभार व्यक्त करता हूँ क्योंकि बहुत दिन बाद किसी गुरु कुल में रहने का आनन मिला है बाकि सब जगह स्कूल है गुरु कुल नहीं है जहां गुरु एक साथ है सब विद्धर्थियों से चर्चा विनिमे करके बहुत आनन बाद तो पाच दिन उनको भारतिय शास्त्रिय संगीत और नाट्ट संगीत इसके बारे में दिन में दो बार लेक्चर चल रहे थे तो अक्षराजी ने कहा एक छोटा परफॉर्मस भी दे दीजिए बाकि लोगों के सुनने के लिए भी अच्छा हो जाएगा तो बहुत ला क्यों ने आप सभी लोगों का स्वागत है जैसे करनाटक में संगीत नाटक की बहुत बड़ी परंपरा है वैसे ही महराष्ट्र में फर्स संगीत नाटक स्टेश पर आया था वो 1880 को आया था मराठी संगीत नाटक अविद्यान शाकुंतलम अर्थाथ वो संपूर्ण नवी नाटक नहीं था कालिदास के शाकुंतल का मराठी ट्रांसलेशन था वो फर्स नाटक कालिदास का अनुकरन करते-करते रंगमंच पर आ गया और बाद में कई लेखकों ने अपने-अपने प्लॉट बनाना शुरू कर दिया नाटक के यह अच्छा हो रहा है तो स्टेश पे कौन सा संगीत चाहिए इस पर विचार मंथन हुआ और सभी गायक, सभी नठ और सभी नठ लेखक उनोंने एक मत से ठराव परित किया जो कुछ अच्छा संगीत है उसका इस्तमा स्टेश पे करो यह संगीत चाहिए वो नहीं चाहिए ऐसा कुछ मत करो जो जो कुछ अच्छा है लोक संगीत है, शास्त्रिय संगीत है उपशास्त्रिय संगीत है उत्तर इंदुस्तानी संगित है, विदेशी संगित है, ड्वेट सौंग से, ये स्टाइल के सौंग है, जो कुछ अच्छा हो उस नाटक के लिए, उस संगित का स्वीकार करो, अस्वीकार कोई नहीं है, तो अभी, आप समझ गये होंगे, ये नांदी जो मैंने कहीं, नाटक क पहली शुरुवात में जोग की जाती है, उसको हम नांदी बोलते है, वो नटेश्वर का वंदन है, पारवती आधी नमेतो, हम शाकुंतल, आपके समने पेश करने जा रहे हैं, तो वगवान का अशिरवात चाहिए, इतना है, संगित नाटक में बाल गंधरव, एक बड़ी हस्ती थी, वो पुरुष्ट थे, लेकिन जनमबर वो लेडिस पात रही करते थे, भूमिका, स्तरी भूमिका ही करते थे, उन पर अभी मराथी में फिल्म बनाई गई, तो कई लोगों नहीं वो फिल्म देखी है, तो उधने कहा, पंचत उंड़ ये नांदी तो उस फिल्म म में और भी एक नांदी है, हर एक नाटक को एक-एक नांदी है, तो वो भी नांदी सुनाई है, उनकी फर्मयश के लिए एक और नांदी बताता हो, अभी पहली नांदी में इने गई थी, वो शाकुन तल के थी, दुसरा जो नाटक आया, मानापमान, इसके लिए नांदी त और आपके चरित्र को देखो विस्मय होता है, विस्मयकारा, क्यों विस्मय होता है? आपने विवाह किया और मदन को जला दिया विवाह करुनी मदन जालिला मदन को आपने जला दिया अब मदन का जो मित्र है चंद्र उसको मस्तक पे बिठा लिया विवाह करुनी मदन जालिला मग मदन मित्र इंदू तो सेविला आप तो धन वैरागी है तभी आप परवती के साथ द्यूत खिलने को बढ़ते हैं द्यूत कुन खिलता है जिसे कुछ चाहिए वो खिलता है धन वईरागी द्यूत खिलला और आप विरागी हो तभी परवती के अंकित होई गवरी चाह तो अंकित जाला आपकी ये सब लीला देखिये हमें विस्मे ही लगता है परमेशाचा आईशा लीला कवी कृष्न गात विस्मे कारा वो कवी का नाम अंकिरश्णा जी है इसलिए वो कवी कृष्णा आप से विस्मे चकित हो रहा है ये मनंणना ठकि लग ये कर दो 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 विवाह करुनी मदन जालिला मगमदन मित्र इंदु सेविला धनवैरागी क्यूत खेळला गऊरी चातो अंकित शाला परमेशा चातो अंकित शाला अईशा लीला परमेशा चातो अंकित शाला विष्मयकारा नमनने डेवरा विष्मयकारा नमनने डेवरा विष्मयकारा नमनने डेवरा सभी संगित स्विकार है तो पहला नमबर लग गया लोग संगित फोक सौंग्स संगित नातक में फोक सौंग चाहिए वो कला ही फोक है फोक सौंग तो चाहिए प्रूंग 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 आप्सक्टाइब आपड़ एक झाल इनल आपड़ एक जराना, एक जर अप्सक्टाइब एक कर दोगाँ यह भी हमारे संसार का प्रतीक है यह हर्मोनियम स्त्री है यह तबला पुरुष है बार बार बिगडता है उसका ठोकने पड़ता है यह ज्यादा नहीं बिगडती तो महराष्ट्र में लावनी यह फोक्स सौंग का बहुत ही पॉपिलर साधन है हर एक गाव में हर एक मेले में जैसे यूपी में हर मेले में नौटंकी होती है उसमें कुछ गाने होते है वैसे हमारी यहाँ कोई भी गाव में कोई भी मिला हो तो लावनी का प्रोग्राम तो हो गाई जैसे संतों की दाश्वानी का प्रोग्राम होगा किरतन होगा वैसे गाव के बाहर लावनी का प्रोग्राम तो हो गाई इतना popular तगड़ा माध्धे में और उसकी ट्यून बहरव राक को मैच्छ करने वाली ज्यादा है यह सब फोक्स ट्यल की वो गाते हैं हमरे यह अप्र आप अप्र आप अप्र आप एगमिल कैसे यह बहर रोग। अब हमने शाश्त्र शिक आइसलिए हम समझ रहे यह भैर है लोग संगीत गाने वाले को कुछ भी मालूम ने, बहरो भी ने, काल बहरो ने, और तूर बहरो भी ने, वो यह वला अपनी ट्यून को सुमझता है, वो फोक संग की ट्यून, पकड़ ली, और उस पे, सुभद्रा का एक गित तयार किया, अमरिया सुभद्र अपर बहुत सुभद्र, उसमें ट्यून बनाया, कि जो सुभद्रा का भाई है, बलराम, वो चाहता है, सुभद्रा का व्याहत दुर्योधन से हो, और वो चाहती है, मुझे दुर्योधन पसंद नहीं है, मुझे अरजुन से व्याहत करना है, तो कौन बताएगा, कौन मनाएगा अपने बहुत संकट में है, तो उसके लिए भैरव के करुण स्वर का उपयोग किया, और लोक संगित के ट्यून का उपयोग किया, वो गोलती है, वदजाओ कुणाला शरन, मैं किसके शरन में जाओ, क्वान मेरा दुख हरन करेगा, करीले जो हरन संकट आचे, मी धरीन चरन आचे, मे जाओनी लोक संगित, फोक म्यूजिक के ट्यून पकड़ कर, वो नाटक में प्रस्थापित किया गया, वदजाओ कुणाला शरन शरना, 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 वदजाओ कुणाला, शरनागा, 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 व वद जावु कुणाला शरन करिल जो हरन संकताचे अग मेर धरिल चरना शरना शरनागा वद जावु कुणाला शरनागा वद जावु कुणाला शरनागा हरन से शरनागा वद जावु कुणाला शरनागा वद जावु कुणाला शरनागा प्रार्थिले कथुनी दुख मनीचे नचले चे काही दाचे अग सक्खे बाई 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 वद जावु कुणाला शरनागा वद जावु कुणाला शरनागा ममताता जननी मात्र देखakt ममतात, जननी मात्र दिव, ममतात, ममतात, जननी मात्र दिव, ममतात, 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 जननी मात्र दिव, ममतात, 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 जननी मात्र दिव, बगुनी कश्ट दिव, बगुनी कश्टती हालाईचे नचले चे काही त्याँचे अग सक्खे बाई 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 वद जाओ पुडाला शरणा कर वद जाओ पुडाला शरणा कर जे कर सोड़ुनी मस पुड़े जे कर सोड़ुनी मस पुड़े नाचले थवे यादवान से जे कर सोड़ुनी मस पुड़े नाचले थमे यादवान से नाचले थमे यादवान से नाचले थमे यादवान से नाचले थमे यादवान से विपनल होती सांचे अग सक्खे ये बाई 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 शरन गर बद जावु कुणाला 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 अशरन वद जावु वद जावु वद जावु गुदाला शरन Cheese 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 Cris शरन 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 Folks song के बाद अब number आ गया classical music का classical music को भी आपनाओ चलो stage भी लेते है लेकिन classical music को बोलते है शास्त्रिय संगित उसे एक शास्त्र ने बंधा हुआ है कोई राग ऐसे है कोई समय के लिए ही वो गाते है उसी समय गाना उचित है कोई दूसरा वरणन प्रभात समय का वरणन संध्या प्रहरी रागों में नहीं किया जा सकता संध्या प्रहरी वरणन उसके लिए प्रातक काली नराग समयोचित नहीं होते उसको शास्त्र है उसको मर्यादा है तो ठीक है जैसे मर्यादा है उस मर्यादों के साथ शास्त्रिय संगित रंगमंच पर आ गया भारतीय शास्त्रिय संगित में जब चंद्रमा आकाश में दिखाई देना शुरू होता है तब दर्बारी राग का प्रयोग किया जाता है वो रात के तीसरे प्रहर का राग हम मानते है तो चलो, आकाश में चंद्रमा आ रहा है चंद्रमा को यहां मराठी में नाम दिया है रात का नाम है रजनी रात का नाम रजनी और यह चंद्रमा है उसका पती तो रजनी नाथ है वो यह चंद्रमा आ गया है, वो रजनी नाथ आ चुका है आकाश में आया है रजनीनाथ हा नभी उगवला वो कैसे दिखता है राजपती जनुदीप छिगमला राजपत नैशनल है वे उस पर कोई बड़ा दीप लगाया हो ऐसे वो दिख रहा है केवल चंदरमा नहीं दिख रहा है स्टार्स भी है उसके साथ छोटे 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 वो कैसे दिखते है नवयुवती चा निटिलासम निटिल ये भाग जब युवती श्रुंगार करते हैं तो केवल कुंकुम नहीं लगाएगे वो छोटी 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 बिंदिया भी लगाएगी यहाँ लगाएगी यहाँ लगाएगी वह जैसे सुशोभित दिखता है वैसे आकाश दिख रहा है नवयुवती चानिटिला समगे विमलदिसेहा ग्रह गन भूवती और चंद्रमा के शुब्र किरन धरती पे आ रहे है शुब्र किरन घन तिमिरी पड़ती तिमिर अंधार ब्लैकनेस यह तिमिर में चंद्रमा के शुब्र किरन आ रहे है पंकी जेवी पयाचा अधारा पंक सभी जादा संस्कृत चब्द है मराठी में भी पंक याने क्या बोलते है मढ माती माती में पाने बारिश के बाद जो होता है रास्ते में पंक जहां से कमल आता है वो पंक हाँ इसलिए तो उसे पंकज बूलते है पंक से जनम लेता है वो लोटस वो पंक पंक ब्लैक होता है और उस पे पय दुगध की धारा करो तो जैसी शुब्हा दिखेगी वैसे इस तिमिर पे चंदरमा के किरुणों की शुभा दिख रही है रजिनिना थाहा अब रात के समय का वरणन है तो शास्त्रिय संगित की मर्यादा उसी राक का काम करना चाहिए इस्तमाल होना चाहिए तो ठीक है दरबारी लेके रजिनिना थाहा नभी राक का नाम दरबारी है लेकिन दरबार का और भी एक नाम है गौर्मेंट अफिस राजा का दरबार होता है और गौर्मेंट अफिस का वहां का भी एक नियम है कोई भी काम जल्दी नहीं करना पेंटिंग रको तो दरबारी यसे ही जाता है जैसे हाथी की सवारी जाती है वो घुड़े की सवारी यसे नहीं जाता जैसे हाथी वैठा हुआ है तोड़ी सुन दिलाएगा वो राजा का है वो तोड़ी सुन दिलाएगा वो राजा का है वो हाथी उठके खड़ा हुआ है थोड़ा अंग ही लाएगा देन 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 महाथी को बोलेंगे महाराश की सवारी आ रही है चलो दरबार को जाना है उसका सलाम तो करो महाराश को वो भी हाथी है सलाम करो इतना जल्दी वो कैसे करेगा वो दरबार ही है सलाम करो महाराश को दारू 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 इसे लो कर दिया से रहा हमार को अच्छे लिए दारू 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 रजनिनातह नभी ओगवला, रजनिनातहा नभी उगवला रजने नाथ हा नभी रजने नाथ हा नभी उगवला राजपथी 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 जनुदीप चि गमला राजपथी नभी उगवला रजने नाथ हा नभी उगवला रजने नाथ हा नभी रजने नाथ हा नभी उगवला रजने नाथ हा नभी उगवला रजने नाथ हा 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 र नाथा रजनि नाथा नभी उग बलाः रजनिनाथा उगबला, उगबला आ, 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 उगबला आ, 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 रजनिनात्मा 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 नभी उगवना हाusters हाँ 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 आां.... नवयुवतिचा… निडिला सम दिजा… निटिला नवयुवतीचा निटिला सम नवयुवतीचा निटिला सम नवयुवतीचा निटिला सम नवयुवतीचा निटिला सम नवयुवती जा नितिता समा किते किते नवयुवती जा नितिला सम कि नवयुवती जा नितिला सम किते विमलती सेहा ग्रहगण भोवती शुप्रकिरण घनती मिरी पड़ती पंकी जे विपयान चाधारा रजनिनाथ हा नभी उगपला रजनिनाथ हा रजनिनाथ हा रजनिनाथ हा नभी उगपला रजनिनाथ हा महाभारत के कथानक पर बहुत से नाटक आगे है रजनिन के कथानक पर रजनिनाथा के विगण लेकिन हमारे लेकर्सक्त पहत चीज़े देख थे इंगलीष फिल्म देखत थे रेश्यद फिल्मż देखते थे उनको लगँ ऑ इंगलिष फिल्म में ऐसी अच्छी स्टोरी है गोर नपर नभी बहुत इंग्लिश फिल्म आ गई My Fair Lady उसमें प्लॉट ऐसा था वो देहात की लड़की है फार्मर की एक बेटी है उसको ठीक से बूलना नहीं आता तो अंग्रेज जी का प्रोफेसर उसको घर ले जाता है और उसको ठीक से अंग्रेज जी बोलने को सिखाता है वो शिक्षन के समय जो को जगडा होता है वो हमारा मनुरंजन ऐसे फिल्म हो कही तो मराथी संगित नातक के लोग सोच रहे हमारी आ क्यो नहीं तो मराथी में ऐसा नातक आ गया जिस नातक का हमने छोटा सा प्रियोग इन सब स्टुड़ों के लिए भी किया था कल स्वर समराद्नी में गवरी जी ही वो हिरोईन का रोल करती है और मैं संगित चिक्षक का रोल करता हूँ जो जनम्बर करता ही हूँ लेकिन गवरी जी की विशेषता ऐसे है कि वो उस नातक में अपना गाना वो फूर स्टेप्स में दिखाती है पहले उस वो देहात की है फार्मर की है तो बहुत रौ उसका गाना है बाद में थोड़ा रियाज हो गया अभ्यास हो गया तो थोड़ा सॉफ्ट हुआ वो दिखाना है और साफ्ट हो गया वो दिखाना है जहां वो उपरशास्त्रिय संगित गाती है और जब प्यूर क्लासिकल गाती है तो सुपर सॉफ्ट हो गया वो भी दिखाना है सुपर सॉफ्ट आपकी आवाज है तब ही आपको रफ गाना गाना है यह बड़ा कथी अवभान है, वो बड़ी अच्छी तरह से त्यार करती है, उसका थोड़ा सा प्ले, हम बैठे हुए ही आपके सामने पेश करेंगे, मैं उसे सिखाने जा रहा हूं, उसकी इच्छा नहीं है सिखने की, हम जिसको यमन बोलते है, उसको यह बोलती है यम, यमन क्या यह बोलता नाव है, क्या यह हम कल्यांट को लगा रहा है आपने, और उसकी विशिश्चता ऐसी है, नाटक के जो हिरोईन है, वो फार्मर की लड़की है, इसलिए, फोक्स सॉंग में वो गावर जाती है, तो मस्टर को पता चल जाता है, वो कुछ भी सॉंग उसको तो देखो, वो कैसे सिखाने की कुशिश करता है, और वो वो सिखाता है तब भी वो पान खाती है, उसको एटिकेट्स वो है ने, तो थोड़ा सॉफ्ट को तो, बेस वरा है, उसो ठोकना पड़ेगा, प्रेक्ट, वो लड़की का ना मैना, मैना बोलूंगा उसमे मैना ने, तोता मैना, जैसी मैना, मैना, जै, भारतिय, शास्त्रिय, संगीत, है नतेश्वरान निर्मान के लिला है, मैंजे, महादेवान निर्मान के लिला है, मैंजे, साक्षाच, शिवशंकरान निर्मान के लिला है, काय कल्ड़। कुम्हांद चाह्स्टिय शच्टिय शंगीत महदेवान के लिएमानेरान नर्माण के-लेला है यह बाधेवान, नतषवारन के लिन मामत्य शंगीत क्या है MAHामत्य शच्टिय शृट कत्रहरान सुरू के लइफ्पामत्सु थूले माईनelन कि लिए तरही लोक संगीता पेक्षा, शास्त्रिय संगीते वरचा दरजया चाहा है त्याचा मदे तुला समराद नहीं कराई साथ नहीं निश्चा है कुईयाची भी जाजागिरी में चालो जाना नहीं पान थूंग तपल यह संस्कुर्ट सफिस्चिक के चड़ घरा है इते थुंगतात का तुकी जाले माजी अर्याग अरूला दे काड़ा, सरट काड़ा धुन जेतो देतो नहीं, देते शुद्ध बोलाईचा शुद्ध बोलाईचा शुद्ध बोलाईचा वीषर्लेचा शुद्ध बोलाईचा शुद्ध बोलाईचा क्मूल साथ भूप राग में मध्यम स्वर ही नहीं है तो साध्धप म म कुटना अनला म मन लेका मी मक अनला मसना तुन मैना आलाफ नहीं बूलते आलाप आलाप परत परत रिपीट करो गलती सुधर लो सारे गप साधः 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 परत गरे सा अधा बुरू बरे आता जरा उगडशी काई जो गरे प्रफजो साधः साधः साधर कैमनला permitted थेंदशनलो थे गरे गरे साधः गरे गरे अगरे चल्ना पाला धाप साथा साथा जल्ड आपा अरी राम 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 डाम तुल्म आपलतो पाया परतो तुमolen पड़तो नाएं पड़ते पड़ते तुम्च अओ येकदि लावनि शेखवागी परवशे कोल अशी बा तुला लोकसंगिश्यो लावनि को या चाले लावनि क्लासिकल लावनि जाओ दे कलना ने तुला कि अजय डेल दिवर्ट अजय डेना निरेगाव मारी गर निर निरेगाव मारी गर निर निरेगाव यहाव यहमन रागमंत कोँछा यहमन कल्यान यम कल्यान यम नही मजी आई यम न यम आण श्री राम तो गानमन कशी के दिस माझी दैना कशी के दिस माझी दैना प्रे मला तुझा विगर कर दिना प्रे मला तुझा बूलते हैं गाने में तुझा विगर सौफ्ट करना है हूं तुझा चपल निकलती है कै? मढ़ तुझा भी गए करमेला मढ़ तुझा भी गए करमेला घड़ी भरी माजिया मढ़ घड़ी भरी माजिया मना घड़ी भरी पहले वो उसको सिखाता है मंदर सब तक के सुर लगाओ तो उसका मन नहीं है तो मंदर सब तक के सुर ऐसे ही वो सिखाता है उसको इसी में सिखाता है चलो मंदर सब तक चलते है घड़ी भरी माझिया मना घड़ी भरी माझिया मना चैन पड़े ना जोप ये इनारे मना तुझा भी करमेना घड़ी भड़ी माजिया मना घड़ी भड़ी माजिया मना चैन पड़ेना सोपेना रे मला तुझा भी गए करमेना तुझा भी गए करमेना सेकंचरन तुझा भी गए करमेना मैंना तू रागुत चेमी मैंना माजय रूप बिलोरी ऐना माजय रूप बिलोरी ऐना ये स्टाइल वो फोक की हमारिया है वो क्लासिकल में लाउनी बाद है वो क्लासिकल में लाना चाहते हैं तू रागुत चेमी मैंना वो गाती है तू रागुत चेमी मैंना माजय रूप बिलोरी ऐना अंगी इश्काचा आजार अंगी इश्काचा आजार करी पेजार कमती होई ना चैन पड़े दारे मना तुझा विगर करमे ना मैंनुका परतीक दा शगल लक्षा थ्यून महने जा तू रागुत चेमी मैंना माजय रूप बिलोरी ऐना अंगी इश्काचा आजार करी पेजार कमती होई ना चैन पड़े दारे मना तुझा विगर करमे ना मना तुझा विगर करमे ना वो मिश्चिवस है तू हकीम हो एक्टिंग नहीं चाहिए या केवल गाना शिखना है आपको हाकीम का मतलब है डॉक्टर मुझको मालूम है वो लाहुनी का परफॉर्मर करिजा ना हकीम गाने के समय सिर्फ गाना है आपको हाँ तू हकीम हो न यावे तू हकीम हो न यावे एकांती आउशत द्यावे दे चुंबन साखर पाक दे चुंबन साखर पाक मिठी चालेप मजसी साजना मन मुहना तू हकीम हो न यावे तू हकीम हो न यावे मजसी साजना मन मुहना तुझा भी गय करमेना तुझा भी गय करमेना कशी केलिस माजी दैना कशी केलिस माजी माजी दैना केलिस माजी दैना दैना केलिस माजी दैना अकेली से माझी दैनारे मला तुझा मी गए करमेना तुझा मी गए करमेना तुझा मी गए करमेना तुझा मी गए करमेना जब दोनों एक साथ गाते है तो उसको संस्कृत में युगल गीत ऐसा भी शब्द है किसी विद्वान ने उस गीत को कुछ बर्स के बाद दुवंद्व गीत ऐसा नाम दे दिया गाने में दुवंद्व कहा है दुवंद्व का मतलब दुसरे को खतम करना है दुवंद्व युद्व में होता है गीत में कौन सा दुवंद्व आ गया तो कुछ दोग ऐसे भी नाम देते है दुवंद्व गीत मैंने स्टुडंट्स को बता दिया है आपको पता है लेकिन एक बार और बताता हूं नाट्य संगित में लोग बार बार मैफिल में जाते है और बार उसको सुनते है क्लासिकल को भी सुनते है इतने बहुत के लिए घर में मुझको है मेरे सिड़ी पे है मैं कभी भी बजा सकता हूं सुन सकता हूं तो मैं मेरी गाड़ी निकालकर उसमें पेट्रोल डिजल डालकर सौ रुपे क्या तिकिट लगा क्यों मैं जा रहा हूं उसका कारण निष्ठित है आज वही गाना वह थोड़ी तक डंग से गाता है यह तो मुझे सुनना है कोई गाना कोई फोटोग्राफ नहीं है कहा भी देखो कैसे भी देखो वही सही दिखेगा तो बदलता रहेगा और इसलिए मैंने स्टूड़न को भी बताया ने तो नाट्य संगित में क्या सुनना है लोग गिंती करते हैं पां और ग्यारों बारा क्या गिन रहे यहां तुमें सिर्फ देखना है ट्यून्स कितने बदल रहे है वो क्या-क्या नया अंदाजा दिखा रहा है इस पर वो निर्भर होता है तो पहले मैं आया था मानापमन नाटक के प्रयोग के लिए तब ये गाना पेश किया था वो फिर से थोड़ा सा दहराता हो एक ही सेंटेंस के कितने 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 अलग धंग से हम अपने दिमाग से इस्तमाल करके ट्यून्स बनाते है और उसे सुनने के लिए लोग ज्यादातर आते है तो मानापमन में गीत है इसा था ये भी दक्षनात्य संगित का प्रतिने देत करता है हिरो ने हिरो इनका पहली बार देखा है उसने वाइट साडी पहनी है तो उसको लगता है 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 ये तो चंद्र की चंद्री का यहां आ गई चंद्री का ही जणू ठेवी यास ने है कमलांगणी ये पुर्शिवरपन चंद्री का आ गई है क्यों आई है वो कल्पना करता है hero कि आकाश में बादल छा गये है चंद्र को डर लगा ये सब मेघ मेरी जो शोभा है ये चंद्री का, ये चंद्री का को ले जाएंगे ये सब मेघ ये सब बादल चोर है, थीफ है काले काले थीफ आ गये है वो चान घबरा गया और चान ने अपनी चंद्री का को पृत्वी के पास भेज दिया बारिष खतम हुने तक उसको समालो ये चोर लोगों के हाथ में नहीं लगनी चाहिए ये चंद्री का और चान ने अपनी चंद्री का जो पृत्वीवर भेज दी गई है अरे वही यह दिखती है ऐसे वह संगीत नाटक के गाने का मतलब है बहुत रोमेंटिक गाना है लोग समझते नहीं मतलब समेश में नहीं आया तो वार सॉंग जैसे गाते है यह समर्गित तो नहीं है वह अच्छा गाना है और दुसरी बात इसमें एक छोटा संदेश बहुत अच्छा है हिंदी फिल्में भी ऐसा ही गाना है न एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा लेकिन उसमें एक एक के बाद एक एक बोलता ही रहता है यह है यह यह यहां ऐसा है एक चंद्रिका बोला तो स्पष्टिकरंडे दो कैसे यह चंद्रिका है तो यह सब स्पष्ट करता है तो कुमुद ने वह चंद्र ने यहां चंद्रिका को भेज दिया है मतलब एक बाद में इस मराठी शब्दों का भी मतलब समझना बड़ा कथिन हो गया तो लोगों ने तैर के रिया शब्द को देखना नहीं अर्थ को देखना नहीं केवल गाना सुनना है तो नाटक थोड़ा पीछे रह गया गाना आगया आगया शब्द कोई सुनता ही नहीं था हमारे यहां बहुत से बच्चे ऐसे थे कि गाना गाना थे यह जो नाटक देखते देख्ते वग पिता जी को पूछ्टे थे पिता झी च्या गाह रहीं इस Čप यह भी ज़री को श्ब्द क्या है तो पिता जी जो बिशन आटते थे एक छावड़ मरोंग संवीट चल रहा है संवीट सुनो शब्द के उपर का ध्यान ही चला गया उनका तो देखो हर एक आदमी क्या-क्या वराइटी कर देता है उसी गाना और ऐसे मैंने आश दस वराइटी की इसका मतलब ये नहीं इसका रेपीट टेली का श्टकल होगा आपको 300 राग दिये है शास्त्रिय संगीत ने आपको प्रेजन करना है कितने रागों में जाके आप आ सकते हो इस राग में इस गीत में वरणन है बादल आ रहे है तो बादल के लिए शास्त्रिय संगीत में मल्हार राग के रचना की है मेग मल्लार वो बादलों का भाव देता है तो चलो उसका भी भाव लेते है और चंदरी का रोमेंटिक स्वांग भी करते है सुर्फ थोड़े ऐसे है रे मागरी रेगा सा रिधा धसा धसारी मागरी सारी गड़ी गरी सादी मापधा धप मागरे प मागरे मागरे गरे दसा क्लासिकल का नाट्ट गीत में संस्करन चंद्रिका ही जनु चंद्रिका ती तीना धीना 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 ही जनु ठेविया स्नेह कमलांगनि कुमुद बाम्धव शामला कुमुद बाम्धव शामला मिघा तसकर बानोने चंद्रिका ही जनु चंद्रिका ही जनु चंद्रिका ही जनु चंद्रिका अब देखो लवा मंगिस्कर के पिता जी वो भी नाटक पे काम करती थे उनका गाने कामदा जैसा था कुमुद बाम्धव शामला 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 कुमुद बाम्धव उनके बाद राम मराथ्री नाम के एक्टर आ गये उनको तान बहुत पसंद थी वो बोले मैं तान मरूंगा इसमें चलो तुम्हें पिच्चर दे दिया है जो कलर चाहिए वहरो कुमुद बाम्धव शामला कुमुद बाम्धव पेठने भरता उसका कुमुद बाम्धव शामला कुमुद बाम्धव आपको जो पसंद है वो गहाओ उसके बाद छोटा गंदर वो गायक आ गए वो बोले मुझे को मस्ती नहीं चाहिए शक्कर जाहिए इसमें चलो शक्कर मिलाओ आपकी चाहिए में कुमुद बांधव शामला कुमुद बांधव शामला कुमुद बांधव शामता कुमुद बांधव शामला मिघा तसकर मानोने चंद्रिका हेजनु चंद्रिका चंद्र सदन नभ मंदला मेघानी वेठी यले मेघानी वेठी यले मेघानी वेठी यले हो चंद्र सदन नभ मंदला अब हमारा दिमक चलाना है ओन का हो बैया लगाव ट्यून आर चंद्र सदन नभ मंदला बस उड़े चंद्र सदन नभ मंदला चंद्र सदन नभ मंदला और देखाओ चंद्रे से देन नभ मंडेला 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 चंद्रे से द चंद्रसेदन नभ मंडला चंद्रसेदन नभ मंडला मेघानी वेधियले मेघानी मेघानी वेधियले मेघानी मेघानी वेधियले मेघानी मेगाने वेधिये ले वेधिये ले मेगान नाहिको अक्षा करें मेगान वेँ, दूद्धे ले मेगान मेघानी वेढ़ियले मेघानी वेढ़ियले मेघानी वेढ़ियले शोभा धनविपुलते लपविता कोप भरोल चंद्रिका खेजनू चंद्रिका मेघ आ गये तो चंद्र ने क्या क्या शोधित वेगे दशदिशा भूबरी सकल आउले भूबरी सकल आने आता आने जब सुर्व गति में लै में आगे जाते हैं उसे तान बोलते हैं लेकिन तान के दो प्रकार हैं आप तान मारते जाओ और स्टेशन पे उनको पकड़ो अच्छी तूर हो जाएगे आपके और दूसरी तान का प्रकार ऐसा है जैसे ये चल रखे है वैसी तान करो अब मैं तान लें लूंगा वो मेरे जैसी है तब लेको मैं ध्यान में नहीं रखने वाला केवल उसको पकड़ने वाला हो चलो जोर से आता कि आप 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 क्या यार मजा नहीं आया उस में लूश याप का टूर अच्छा रहा है इस साथ-साथ चलने का मजा नहीं आया 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 निकदे सरसाबने दिसत्त ही याक्षने चंद्रिका हीजनु चंद्रिका घेजनु धेविया स्नेह कमलागने चंद्रिका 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 जैसे प्लोट अलग-अलग है महाभारत का है रामा इंकलाब प्लोट है वैसे संत कथाओं में भी बहुत से नाटक किया है और कानोपात्रा जो संत है उनकी रचना है बहुत ज्यादा उसमें कानोपात्रा प्रार्थना कर रही है पंद्रंग विठ्थल से प्रमेश्वर तुम पतितों को पावन करने वाले हो महारास्ट्र में जो कानोपात्रा थी वो गणिका थी वेश्या उसकी मा थी कानोपात्रा ने कभी वेश्या का व्योसा ही नहीं किया लेकिन उसकी मा गणिका थी तो वो बोलती है आप पतित को पावन करने वाले हो तो मैं पतिता हूँ मैं गणिका की बेटी हो तेरे द्वार आ गई हो मेरा उद्धार करो तू पतित पावना वो रोते रोते हुई बताती है उसलिके पतित पावना न बोलते रोते हुई आदमी बीच में ही तोड़ देता है वो बोलती है पतित तू पावना उसको कहना है तू पतित पावना आप कहलवाते हो तो खुद को पतित पावन तू मुझे को पावन करो मेरी याती शुद्ध नहीं है याती शुद्ध नहीं भाव दुष्ट आचरन स्वभाव हमारे घर का दुष्ट आचरन यही स्वभाव है मुखी नाम नाही तब भी मेरा उधार करो भगवान कानो पात्रा शर्ण पाई पतिततु पावना यमन राख कही प्रयोग है हमारे जात्रा हमारे जात्रा पतिततु पावना पावना पतिततु पावना पावना पतिततु पावना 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 पतिततु पावना पतिततु पावना पावना पावना, पतितत्तू पावना, पावना, मनविसी नारायना मनविसी नारायना, मनविसी नारायना पतितत्तु पावना, पावना, मनविसी नारायना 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 पतितत तू पावना, पावना, मणविसे नारायना या ते शुत्थ नारायना या ते शुत्थ नाहि भावन या ते शुत्थ नाहि भावन शुद्धनाहि भाव शुद्धनाहि भाव भाव शुद्धनाहि भाव भाव या ते शुद्धनाहि भाव या ते शुद्धनाहि भाव या ते शुद्धनाहि भाव या ते शुद्ध नाहे भाव या ते शुद्ध नाहे भाव दुष्ट आचरान स्वभाव दुष्ट आचरान स्वभाव मुखी नाम नाहे मुखी नाम नाहे कानो पात्रा शरण पाई कानो पात्रा शरण पाई कानो पात्रा शरण पाई कानो पात्रा शरण पाई पत्तितत्तू पावना मलविसे नारा शरण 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 नारायला नारा यणा, नारा यणा, मलविसे नारा यणा जब फिल्मों में ड्डवेत सोंग आने लगे, तो इस गानों में कुछ अलाबताना ऐसे ज़्यादा नहीं था, तेरे नेना मेरे नेना चलो आगे तेरे मेरे बीच में वो आलाफ होना चाहिए एतान होना चाहिए ऐसे कुछ दिया अरे ऐसे भी गाने है फिल्मों में जो गाने है लोकों को पसंद है जिसमें आलाफ नहीं है तान भी नहीं है तो भी पसंद है ऐसे हमारे नाटक में क्यों नहीं है, चलो, कोई संगीत का अस्विकार नहीं तो संगीत नाटक में ऐसे भी कोई गाने लिख दियेगे, जिसमें अलाप लेना, नहीं, तान लेना, लेना है तो केवल इतना ही, वेफर्स, लेश कुरकुरे, खत्म, चिंगम जैसे नहीं चोना च करेगा, फाट से समाप्त, तो वैसे मराथी ड्रामा में एक नाटक है, वो क्रिष्ण और सुदामा, उस कथा पर आधारित है, नाटक का नाम है, देव दीनागरी धावला, जो दीन है सुदामा, उसके घर भगवान आते है, इस पर, और जब क्रिष्ण जी, रुकमिनी को ब वो बोलती है, जड़ा ठैरो, मेरा मेकप अभी बाकी है, आप जल्द बाजी नहीं करना है, यह सुदामा की स्टोरी क्रिष्ण चरित्र में कब आती है, जब क्रिष्ण के बेटे का बेटे का भी व्याह हो गवा है, उसके ग्रैंट सन का भी व्याह हो गया, उसकी उमर 80, 85 प हो गई, तो भी आदमी बुढ़ा नहीं होता, क्योंकि महाबारत में इस पष्ट लिखा है, युद्ध करते समय, जो भीष्म सेनापती के रूप में खड़े थे, उनकी आयू 140 थी, व्यास जी नहीं लिखा है, he was age of 140, not retired yet, not retired or not retired, दोनो, 130 बरस के दुरुनाचार यह थे, उ तो पोत्य का भी ब्याह हो चुका है, वो 18, 19 बरस का क्रिष्ण है, लेकिन उस समय के हिसाब से, अभी वो age of 40 जैसा ही दिखेगा, age of 80, क्योंकि 140 को वो उड़ा बुलते है, तो सव तक उसका योवन ही है, तो क्रिष्ण और रुक्मिनी, दोनों एक साथ वो गाते है गाना, क हमारे शादी का भी स्वरन मोथसो हो गया, 50 years हो गया हमारे शादी को, golden jubilee हो गया हमारे, लेकिन style नहीं बदली हमारी, मैं कभी भी आपको कुछ बताऊंगा, ये करना है, तो पहले आप रुच जाती हो, अंगर आ जाता है, जल्दी मत करना, मेरा make-up हो रहा है, तो जब 25 य की है, तब इसका अंसर पहले ही, जल्दी नहीं करना, मेरा make-up होने वाला है, तब मैं होगी, तो कृष्ण बोलता है, रुक्मिनी, क्या मजेदार हमारा जीवन है नहीं, रुणानु बंधा चा जितुन पडल्या गाठी, हमारे रुणानु बंध जब से हो गया है, तब से एक ही style है, बेटीत, रुष्टता मोठी, जब भी हम मिलते हैं तो पहली जगण नहीं शुरू हो जाते हैं, इतने दिर इसकी क्या है, क्यों नहीं आया, कामर गय थे, कागड़े में गर गय थे, आपे, प्यार से बोलना है, इतने दिर से आया हूं मैं, स्टार्टिंग मस् भ पारा प्यार, एक दूसरे को तुष्ट करता है, संतुष्ट करता है, वो क्यों नहीं याद करते हैं, वो गाते हुए कहते हैं, बेटीत, तुष्टता मोठी, क्रिष्ण कहते हैं, रुष्टता मोठी, वो कहते हैं, तुष्टता मोठी, वो यादे, फिर से बोलते हैं, त्य कातर वेडा थरथरती कधियाधरी कभी शाम को हम जाते ते रखमनी यादे तुमको त्या तिनी सांजा त्या आठवणी त्या प्रहरी कितनी बार हम एक साथ गए फिर अपने अपने काम पे लग गए कितिदा आलो गेलो जमलो लेकिन जब भी हम मिले रुष्णया वाचुन परस पराचा कधी न घडल्या गुष्टी रूटने के बिना हम मिले ही नहीं ऐसे ही मुझे याद है ऐसे मत बोल बेटीत तुष्टता मोठी कृष्ण कहता है तू रुठती है तो जादा अच्छा लगता है बहुत सुन्दर दिखती है तो कधी तिने मनोहर रुष्णय तू रुष्णयात उगिचते हसने तू रुट गई तो मैं बेचयन हो जाता हूं और मेरे बेचयनी देखके तू हस जाती है रुष्वे में भी हस जाती ह वो बोलती है, इसलिए मेरा रूटना तुमको अच्छा लगता है, क्योंकि मैं हस्ती हूँ, जनम्बर ऐसा ही चेहरा रहोगा, तो कौन पूछेगा तुमको, मननते, मनो हर रुषने, क्या जीवन है, मदुर है, हसने, रुषने, रुषने, हसने, कभी रूटना है, कभी हसना है जीवन में, सभी टाइम रुटना भी नहीं है, और सभी टाइम हसना भी अच्छा नहीं है, कभी रुटना है, कभी हसना है, रुषने, हसने, वो बोलती है Krishna तुम हसते हो और मैं रूट जाती हो रूशनिया वरती रूशनिया साथी जन्म जन्मी चागाथी तो जनम जनम आगे तु हसता रहता है वो बोलता है रूखमणी ऐसे मत कहना रूशनिया वरती में रूशनिया वरती रूटि क्या पागल पंता रूटने पे उस पे हासी आनी वो जीवन की मधुरता है लास्ट अंजा में वो दोनों बोलते हैं हम एक साथ बहुत बार बैठे हैं कभी दुख की बाते की तो रोते थे कभी गुशे की बात की तो कॉरल भी कहते थे सागर के किनारे जाते थे वह पिचर भी बनाते थे वालू में और दुख में बैठते हुए सुख को हसते थे आदमी सुखी होता है तो दुख पे हसना आसान है लेकिन हम जब भी दुखी थे हमारे संसार में हमारे जीवन में कोई दुख आ गया तभी हम हसते थे सुख को अबे सुख तु कहां चला जाएगा दुनिया गोल है वापस तुझे आना ही है हमारे घर हम तो सुख पर हसते थे क्यों कृष्ण तुम्ही ये नहीं याद बेटीत रुष्टता याद है आपको लेकित रुष्टमिन याद दिलाती है बेटीत तुष्टता मोटी बहुत ही भावक सौंग है तो उसमें आलाप की अप जरुष्टी है नहीं तान की जरुष्ट है नहीं जैसे फिल्म में आता है वैसे गाना नाट्य संगित में आ गया रुणानु बंधाचा याद क्रिष्ट रुष्टमिनी का संवाध है रुणानु बंधाचा रुणानु बंधाचा जित्थू न पडल्यागाटी बेटीत रुष्टता मोटी बेटीत तुष्टता मोटी रुणानु बंधाचा जित्थू न पडल्यागाटी बेटीत रुष्टता मोटी बेटीत तुष्टता मोटी आत्या कातर वेला थर थर तीक धी अधरी त्या कातर वेला थर थर तीक धी अधरी त्या तिनी साजा त्या आठवनी त्या प्रहरी त्या तिनी साजा त्या आठवनी त्या प्रहरी प्रुत्मनी किति दा आलो गेलो जमनो लेकिन रुसन्या वाचुन परस्परांचा त्या कदिन घड़्या गोष्टी भेटीत प्रुष्टता मोठी रुणान बन्धाचा रुणान बन्धाचा कितना ही चाहिए जित्वून पड़्या आठी भेटीत प्रुष्टता मोठी भेटीत तुष्टता मोठी कदितीने मनोहर रुषने रुषन्यात उगिचते हसने मनोहर रुषने मनोहर रुषने रुक्मिने छोटा लाब मनोहर रुषने क्या जीवन है हसने रुषने रुषने साथी जन्म जन्मिचा गाठी भेटीत तुष्टता मोठी रुषने रुषने जित्फून पड़या गाठी बेटीत रुष्टता मोठी रुष्टता मोठी हाँ कधी जबण सुखाने बसलों कंधी जबल सुखाने बसलो दुखात सुखाला हसलो कधी गही बरलो सागर तीरी आठवनी नी सागर तीरी आठवनी नी वालूत मार ल्यारे घान जन्मा साथी जन्म जन्मलो रुक्मीनी जन्मात जमलिना गट्टी भेटीत रुष्टता मोठी भेटीत तुष्टता मोठी पहले जमाने में जो बेसिक राग थे उन्हे का उप्योग जादा हुआ कल्यान, काफी, भेरव जो बेसिक क्लास में, स्कूल में ज्यादा तर सिखाये जाते थे उन्हें रागों का ज्यादा तर इस्तमाल हुआ लेकिन संगितकार सोचता है बारा सुर मेरे हाथ में है तो मैं और कुछ कंबिनेशन करू और कुछ कंबिनेशन करू और ऐसे कंबिनेशन करते, करते, करते कोई नए राग तयार हो जाते है कोई नए कंबिनेशन हाथ में आ जाता है तो महाभारत का जो कथानक है देवयानी और कच ययाति राजा उसका पती देवयानी का उस नाटक में एक बहुत सा सुन्दर गीत किया है और उस गीत के लिए ही बनाया होगा ऐसे उस राग का प्रेयोग है एक हजार नाटक के सौंग्स है लेकिन उन एक हजार सॉंग्स में ये राग सिर्फ इसी गाने के लिए यूज़ किया गया है काफी राग में काफी गाने है बहरो राग में 40-50 गाने आपको बिलेंगे मान राग में 50 गाने बिलेंगे लेकिन कोई राग ऐसे उस संगितकार ने सोच कर निर्माण किया बस इस गीत के लिए मुझे ऐसा राग तैयार करना है ऐसा ही राग चाहिए दूसरे ने किसी का फिर से यूज ने किया ये आपके ही लिए हो गया राग तो गीत का भाव इतना ही है ययाति राजा वो बहुत बेचेन है और शर्मिष्ठा उस पे प्यार करते हुए अपने सुरों को कहती है सुरों आप चंद्रमा हो जाओ और उसके जीवन के अंधेरे को मिटाओ मेरा जो प्रियकर है वो अंधेरे में भटक गया है बहुत बेचेन है तो अपने ही सुरों को वो प्रार्थना कर रही है हे सुरान्नो चंद्रभा आप चंद्र बन जाओ, चान बन जाओ और क्या करो चांद्रणयां से कोश आपके साथ बहुत से स्टार्स उन सब का प्रकाश आप उसके लिए ले जाओ सांद्रणयां से कोश माज़ा प्रियकराला पोचवा वो जो मेरा प्रियतम है उसके हाथ में देदो हे मेरे सुर्भ तुम चंद्र जैसे शीतलता उसको प्रदान करो मेरा प्रियतम बहुत दुख्य है वो अंधेरे में अपना रास्ता ढूंड रहा है वाट वाट मने रास्ता एका की वो अकेला है वाट एका की तमाची तम अंधार है ब्लेकने से वाट एका की तमाची हरव ले लिया मान साची वो वटक गया है तो मेरे सुरों आप चंदर हो जाओ बरसुनी आकाश सारे अमृताने ना हवा आप मेरे प्रियतम पर ऐसे बरसो कि उसको उस अंधेरे में लगे हाए मेरे लिए किसी ने अमृत भेजा है इस दुख में इस दुख से बाहर मुझे निकलने के लिए ये सुरों का अमृत किसी ने भेजा है ये सुरों का चंदरमा मुझे को किसी ने भेजा है बहुत ही तीवर भावना गीत में है तो उसके लिए पंडित जीतेंर अभिशी की जो महराष्टर के बहुत ही फेमस मुजिक डिरेक्टर थे उन्होंने एक अलग राक का प्रियोग इस गीत के लिए क्या है अब मैसुस करोगे कि इस गीत के लिए ये राग कितना महत्वपूर्ण है आ, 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 हे सुरानो चंटरमाठी सुरानो चंद्रभार सांधन्यां से कोश्मा छा सांधन्यां से कोश्मा छा प्रियकराला पोच्वा सुरानो चंद्रभार सुरानो चंद्रभार सुरानो चंद्रभार बाट एका की तमाची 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 आ, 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 वाट्ट एकागी तमाची, वाट्ट एकागी हरवले लामा नसाची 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 बरसुनी आकाश सारे बरसुनी आकाश सारे बरसुनी आकाश सारे अम्रताने नाह बाहे सुरानों चंद्रमाहे सांद्रमाहे जांधन्याँचे कोश हे सांधन्याँचे कोश हे सांद्रमाहे कोश माच प्रियक डाला बोचवाई सुडानो चंद्रवाई प्रियक डाला बोच प्रियक डाला बोच प्रियक डाला बोच यह जोगाई पबलिक भी आजीब है पहले पहले अच्छा गाना सुनती थी लेकिन बाद में पबलिक ने भी तकलिफ देना शुरू किया वो पूछते थे क्या अरजुन क्यों गा रहा है वो क्लास पे गया था क्या? संगीत के क्लास में गया था? अरजुन? वो क्यों गा रहा है? आपके नाटक में अरजुन भी गाता है, राक्षस भी गाता है, राक्षस को भी गीत है नाटक में, ये राक्षस भी गाता है आपना, इतने गाने वाले लोग कहां से लाएंगे, सुबदरा भी गाती है, कृष्ण भी गाता है, रुक्मिनी भी गाती है, बलराम भी गाता है, ये क्यूं गाते हैं इस तकलीब से मुक्ति पाने के लिए नाटक के लेखकों ने एक तकलीब निकाली संगित कार के उपर ही नाटक लिखो मेरा नाटक का हिरो एक गायक है, समाख थो अब कोई पूछेगा ने ये क्यों गाह रहा है, अरे वो गायक ही है वो गायक ही है मेरे नाटक का हिरो अब गायक है दूसरे गायक से उसका जगडा होता है लोगों का मंदुरंजन, चलो जगडे के बेना मंदुरंजन है का जगडा होता है वो मंदुरंजन, इसमें हमने यहाँ जो नाटक किया उसका गीत सुनाता हूँ कट्यार कालजाद घुशली और अब ज्यादा खतरनाक अवहान है क्योंकि वो गायक है और आपको उसको स्टेश का बड़ा गायक दिखाना है तो ज्यादा से ज्यादा वो गाने को कॉंप्लिकेटिट कर देते हैं जितना ज्यादा कॉंप्लिकेटिटड आप गा सकते हो अतने लोगों को पता चल जाएगा रहे यह तो ग्रेट गा रहा है इसलिए आपके सामने को गीत पेश करता हूँ अब यह नाटक में है इसलिए आप कहोगे नाटे गीत है लेकिन यह हिंदी मैफिल जब चलती है क्लासिकल आते है वह इसी ही चीज लिखी हुई है लगिन फिर से उनका नाम लिता हो पंडिक जीत इंद्राभिशे की उन्होंने यह यह गीत तयार करने के लिए इतना कॉंप्लिकेशन तयार किये वह कॉंप्लिकेशन में आपको जरा थोड़ा दिखाता हूँ पहले पल्लवी है दो लाइन्स की पहला चरन तीन लाइन का दूसरा चरन तीन लाइन का कुल मिलाकर होन गए आठ लाइन्स गीत के अभिशे की ने कहा हमारा हिरो गायक है तो आठ लाइन्स के लिए वह आठ अलग-अलग राग गाएगा और दो चरण के लिए दो अलग-अलग ताल उसका प्रियोग करेगा इतना कठिन करके उन्होंने कट्यार हमारे ही सिनी में मलगा थी अब मैं जो रागों के नाम बताने वाला हूँ ये उत्तर हिंदुस्तानी संगीत के राग के बारे में बताऊंगा उसी राग को दक्षनात के संगीत में दुसरा भी कोई नाम हो सकता है लेकिन कौनसे कौनसे राग बदल जा लहे है और कौनसे ताल बदल जा जा है उसका थोड़ा नाटक का हीरो गायक है नो प्रब्लेम गाओ बेटा इसका हम सोनी राग बोलते है कुहू कुहू बोले दर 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 सोनी राग है फूर्स सेंटेंस के लिए सोनी है सुरा दर द विया किन छिन भिसुरा मैं छिन छिन भिसुरा थम्या है दूसरे सिंटेंस के लिए राग बदल दिया मारवा राग हर हर दम उनकी याद आवे याद आवे उनकी याद आवे हर हर दम उनकी याद आवे आवे याद आवे हर हर दम उनकी याद आवे हर हर दम उनकी याद आवे अब चरण बदलना है ताल बदलेगा राख बदलेगा छिल भी सुराबै नान आरेन धिन दाटकतूना कत्न दाटकतीना एक ताल शुरू हो गया यहां हमारा मालका उस्राग दानी दामा गामा गासा मन तरप तहरी दरशन को इसमें तायार का नान आरेन कोभू समाय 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 नान आरेन कोभू अगले लाइन के लिए आसावरी नाम का राग उनोंने इस्तवाल किया नान आरेन कोभू समाय तरप तुहू बिल्खत रहन निवाय तरप तुहू बिल्खत रहन निवाय तरप तुहू बिल्खत रहन निवाय तीश्री लाइन मल्हाराग अखिया निर अशुधा दिन्दा दारिं दिन्दा रातिं दिन्दा दालक दिन्दा वापिस अपने ताल प्याग दूसरा चरण लेना है राग बदल ताल बदलना है राग आएगा केदार ताल आएगा वाप दंदे नाएगा क्दु नार दीन्दी नाएगा केदार देल्कोर होग आएगा राग है दूसरा चरण राख बतल होनी वाला है वो बहार आएगा साजन बिनमोहे कच्छुना सुहावे बिगडी को मेरे पोना बनावे वापस मल्ला हर की जाएगा और क्लासिकल में केवल स्पीड का आनन लेने के लिए जिन शब्दों को कुछ अर्थ ही नहीं है ऐसे शब्दों का इस्तमाल किया है और उसको उतर इंदुस्तान में तराना बोलते है यहां तिलाना इसके कोई अर्थ नहीं है अर्थ नहीं है हो दम खो दना है अब स्पीड का अनंद लेना है उसके वर चलो अब स्पीड का अनंद लेना है उसके वर चलो तूम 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 दो च और लो नो तूम ता न आ न न न इसन Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn जुझ इनानन, यह जताना structure, फोब है यकाट मैं। औ दन डढ कर दिनक त न अ, यह दिनक तर किया खालो। इन शब्दों का कुछ आर्थ नहीं होता, डोड़ना भी नहीं, मैं मेरे बैच्चे को कभी कभी गाना सिखाता हूँ, ऐसे गाता हूँ, उसको कुछ तो क्या समझ में आगए आपको, दे रे नम, वो बोला, आपको किसी को कुछ मांग रहे है, वो आपको दे ने रहा है, दे ओ, कुछ दे ओ यहार मुष को, दे, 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 ओ, समने बोलता है, नम, नम, दे रे नम, शरारजी करता रहता है उसको कुछ आरत ढूड़ना नहीं है कि वन ले का अनन्द है इसमें साथ बज़े हम बोलना शुरू कर रहते साड़े दो बज़ने को 9.20 हो गए continue two years two hours 30 minutes का कोई मुवी भी नहीं दिखाता एक और के बाद इंटरवल हो जाता है कोका कोला पेने के लिए लेकिन हम कितने सवभागेशाली लोग है कि हम दो गंटा अड़ाई गंटा एक ही पवित्र चीज का अनन लेते हुए एक साथ बैठ सकते हैं इंटरवल कि कोई अशक्ता ही नहीं लेगी मुझे नहीं लेगी आपको नहीं लेगी कितना बड़ा सवभागे कितने बगवान की कुरुपा है हम पर कि पवित्र चीज में हम अनन ले सकते हैं आज दुनिया ऐसी है जहां नहीं जाना चाहिए वहां जाके अनन खोज रहे है जहां वो है ही नहीं सुख के आभास के पीछे आदमी जाता है लेकिन सच्चा अनन्द भक्ती में सच्चा अनन्द समर्पंड में और हमको बहुत अनन्द यहां के हुआ क्योंकि अब सभी लोग ऐसे सुंदर नाट्य कला को अपना आयू समर्पित करने वाले हो समर्पंड में जो आनन्द है वो दुसरा क्रिष्टी में भी नहीं तो हम हमारे कार्य करम का समापन स्टुडन का जो बहुत फेमस और पसंद का गाना है दो भेरे भी किएंगे ठीक है वेसे किरेंगे थोड़ा अधी तो में मिंटा तो हरी हर भेत मिटा देते है एक नाटक में भेरेवी है जिस पे शंकर का वरनन है उसकी स्टूती है और आप सब लोगों का फेमस गाना अगा वैकुन्थी चाराया इसमें विष्णू की स्टूती है वो पंडरंग है वो विष्णू का रूप है विठ्थल बलाजी तो मेडम बता रही है केवल विष्णू क्यों शंकर का भी रूप का बहरेवी ले लो बहरेवी सदा बाहर रागिनी है और बहरेवी का प्रियोग मैफल समाप्त करने के लिए करो ऐसा कोई शास्त्र में नहीं लिखा है पहले जमाने में क्या होता था मैफल रात को शुरू हो जाती थी और सुबह खला समाप्त हो जाती थी बहरेवी ये प्रातक काल का राग है तो प्रातक काली राग में समाप्त हो जाती थी मैफल इसलिए वहाँ से आदत पड़ गई, सबाप्त करना है तो बहरवी गाओ यह मालूम नहीं तो बहुत गड़बड हो जाती है हम अच्छे यजमान के घर गए गाने का प्रोग्राम था हमने पूछा यजमान को मैं क्या गाओ उसको बिचारी को कुछ मालूम नहीं बहरवी गाओ अरे अभी शुरू यह नहीं हुआ है मेरा प्रोग्राम पहले बहरवी गाओ ओ लोग मुझको क्यो पुछ रहे हैं मुझको कुछ मालूम नहीं संगित में क्या गाते है बहरो गओ या बहरवी गाओ माम को तीन गंठा प्रोग्राम होना चाहिए यजमान क्या गया है गाओ बहर भी गाओ कुछ गाना है वो पहले शिव शंकर की अराधना है सरवात्म का सरवेश्वरा ये सरवेश्वर गंगाधरा शिव सुंदरा जेजे जगी जगते विश्व में जो जो कुछ है वो आपका ही है ऐसी भावना करो उन पर कृपा करो करुणा करा आदित्य या तिमिरा तभा हे शंकर हमारे मन में बहुत अंधेरा है पापकों अंधेरा है वो अंधेरा मिटाने के लिए आप आदित्य जैसे आजाओ सूर्य जैसे आजाओ रवी जैसे आजाओ अधित्यया तिमिरा तभा रगवेदया रुदया तभा आप वेदों में तो है लेकिन रुदय में भी हो जाओ तो वेद अच्छे है और हमारी नियत अच्छी नहीं तो क्या हो फाइदा तो फॉरेण कंट्री बोलेंगे यह सपला अच्छा है लेकिन अपला अच्छा नहीं है उनका वेद अच्छे है तो आप क्यों नहीं अच्छे हो रुदया या रुदया तभा सुजणत्वदया द्या आर्यता हम जन है हम में है लेकिन हमको चाहिए सुजन, जेंखिलमेन हम अच्छे लोग है, एसे दुनिया बोलने चाहिए सुजनत्वद्याद्या आरियता अनुदारिता दुरिता हरा जो हमारे मन में अनुदारिता है उदारता नहीं है, दुसरे को कोई सुनने में हमको आहंकार बीच में आजाता है वो सबका हरन करो भगवन हमें सुख शांति देदो पहली प्रार्थदा, सरवातमका सरवेश्वरा दूसरी प्रार्थदा, विठल के प्रती विष्णु के प्रती, अगावय खुंटी चराया दों बहरेवी सरवातमका सर्विष्वरा सर्वात्मका सर्विष्वरा गंगाधरा शिवसुंदरा गंगाधरा शिवसुंदरा जे जे जगी जगते तया माजे महणा करुणा कराओ सर्वात्मका सर्वीश्वरा आदित्यया तिमिरा तभा रुखवेदया रुदया तभा रुखवेदया रुदया तभा सुजनत्वद्या ध्या आर्यता अनुदारिता दुरिता हरा अनुदारिता दुरिता हरा सर्वात्मका सर्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश स्टूड़न्ट को यह गाना बहुत पसंद है कल सुबह जो है हमारे निर्णास्वम के स्टूड़न्ट है आपको पता नहीं चेलेगा वो कितने तयार लोग है इतने जल्दी ग्रास कर देते हैं हमको एक राख शिखने के लिए दो मेहनी की जुरुरत है इन सभी हमारे स्टूड़न्ट्स ने पाच दिन में पाच राख हाशिल कर दिये मैं तो खतम हो गए है और कल सुबह सभी वो डिमोस्ट्रेट करने वाले जिसको आज सकते हैं आजो हमारे स्टूड़न्ट क्या गाते आप सुनो तो सही पाच राख वो अलग अलग गायेंगे और केवल गायेंगे नहीं वो अब सिर्थ कॉंट्रेट हो गए वो हार्मोनियम पे वो बजा सकते हैं और अब गा सकते हैं कि तुमने बजाये तो हम गाउंगा तेरे सुरूर मेरी गैसे कुछ नहीं हो रहा हूं वो बहुत ही अच्छी तरह से संगीत का साथ संगीत के मध्यम से कला की साधना में रत है पांच बरस में आ रहा हूं हर बरस एक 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 बैच को देखता हूं और आज एक आनन्दा ऐसा है पास्टूडेंट्स में बहुत आ गये है जिनोंने मुझको खासाप के रूप में भी देखा है दाड़ी लगाते हूए मामेडियन का रूल किया तब भी देखा है मानापमान भी उनने वहां भी देखा है वारियर के रूप में और ये पास दिन को यहां आने का स्वभाग्या मैं और दो लोगों का भार परगट करता हूँ वो है हर्मुनियम के हमारे सहवयोगी और तबला के हमारे सहयोगी आपको विश्वास नहीं होगा हम सब इकठा हमारे जिवन में पहली बार बैटके गा रहे है कोई रियलसल नहीं हुई है पीछली बार भी हम कभी इकठा बैटके ऐसे गाए नहीं है इनको मालूमने में क्या गाने वाला हूँ इनको मालूमने कौन से गाने आए तो कौन से ताल है लेकिन सभी लोगों का जब मन एक हो जाता है बस नटराश के पूजा बढ़िया करनी है तो कितना अच्छा मेल हो सकता है उन्होंने बोला में दोहाच से जल्दी नहीं बजाओंगा हमने बोला किसको जल्दी है और होते होते हुई नटराश के एक रुपा ऐसी हुई सब प्रोग्रेम बहुत ही सुंदर आपने हमारे संगत की आपकी भी संगत का जवाब नहीं क्योंकि महराष्ट में, मराठी में जब एक का फिवर दुसरे को लग जाता है तो उसको बोलते है साथ आ गई कुछ बुरा हुआ तो बोलते है साथ आ गई और संगत में कुछ अच्छा हुआ तो हम बोलते है साथ हो गई साथ साथ आच्छी हो गई जन्नोंने माइक सेटिंग किया उनका वियाभार करता हूँ ये शूटिंग भी कर रहे है उनका वियाभार करता हूँ मेरी प्रार्थना है जो संगित के प्रेमि है, जो नाटक के प्रेमि है, जब ही लोगों को यह शूटिंग दिखाओ क्योंकि संगित में आनन लेने के लिए, संगित समझना चाहिए, यह को जुरुत नहीं है जिसको कुछ नहीं आता, उसको भी अच्छा लगे, तो ही संगित अच्छा है हमारा तो उसको एक नजर मिल जाएगी, संगित का अलन लिकी आदत मिल जाएगी हम जैसे आदत डालेंगे, वैसे बच्चों के आदत हो जाएगी जनम सही पॉप मुजिक उसको सुनाते रहे, तो लाली पॉप ही हो जाएगा वो वो क्यो हमारे शास्त्रे संगित में आ जाएगा पहले से उसकी इस संगित का बारे में बताएगे, शुटिंग दिखाएगे, बेटा ये सुन, ये सुन, ये सुन तो टेस्ट डेवलप हो जाएगी उसकी भी, तो हमारे भारत ये संगित की, पवितरता की टेस्ट डेवलप हो, ऐसे भगवान की प्रति प्रार्थना करते हुए, हम यहां से प्रोग्राम की समापन करते हैं कल सुबह जल्दी जितना आ सके 10.30 को हम हमारा प्रोग्राम शुरू करेंगे और ये सब स्टुडेंट्स पांच राग अलग-अलग गाने वाले हैं और बाद में थोड़ा और हमा संगीत का थोड़ा क्लास होगा आप सुन सकते हो गुरु कुल ही है तो आप जैसे गुरु बार बार अधर आएंगे तो ये गुरु कुल होगा निश्चित ही आएंगे आप चिंता मत करना क्योंकि पहले मैं जब आने के लिए तयार हो गया वो बोले हमारे यहां ग्रैंट तो कुछ ज़्यादा है नहीं हम कुछ आपको नहीं दे सकेंगे ठीक है तो हम सिखाने का अनन्द और आज हमरे दिदी जी को भी उन्होंने पहली बार किसी को गाना सिखाया आज अच्छा गाती है तो आप सुन रहे हैं लेकिन गाना सिखाना एक अलग कला है वो अलग आठे बेड़ करना पड़ते है असलिए अलग सा तो उन्होंने पहली बार गाना कोई नई आदमी को सिखाया और कल सिखाया आज सिखाया दो दिन में यह सभी स्टुनों ने उसका गाना फुर से गा के सुनाया चलो हमरा तयार हुए आए गाना तो दोपर पर रो रही थी आनन से रो रही थी कितना अच्छा लगता है जब हम बच्चे को कुछ शिखाते हैं वो उसमें गती दिखाता है तो हमान संगित का जो आनन मिला है शिखाने का और उन सब विद्यारतियों के माध्यम से जो अब मिला है उसकी किमत कुछ पैसा में नहीं हो सकती तो यह गुरुकुल ऐसा ही चलता रहेगा ऐसे मेरे जैसे बहुत से अच्छे गुरु यहाद आते रहेंगे अपने अलग-अलग जनरेशन को पवित्र आनन में तयार करते रहेंगे अगावे कुंधी चाराया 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 अगा नाराया अगावे कुंधी चाराया अगा नाराया अगा नाराया अगा नाराया अगा बसुदेव नन्दना वै कुंधी चाराया अगा वै कुंधी चाराया अगा वै कुंधी चाराया अगा वै कुंधलीक वरता देवार वै कुंधलीक वरता देवार अगा वै कुंधलीक गयर मैं देओ आया वे अगा देवार मदलीक वालाय है आगा वै कुंधंगह दे तोडीक शव के लेततरी:「 उड़तों हो रिस्त आर्ल कुंध् सो तेक्स कुंडलीक वरदा देवार कुंडलीक वरदा देवार कुंडलीक वरदा देवार विष्णतु गोविन्दा अगा विष्णतु गोविन्दा अगर कुमाहे चाकाता कान्धु पात्रा राखि आता वैकुंधी चाराया अगर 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 नारायना अगर वैकुंधी चाराया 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 अगर कुमाई जागाता अगर बैकुंगी चाराया कानु पात्रा राखियाता बैकुंगी चाराया कानु पात्रा राखियाता कुल्टाद! कर दो